मैं पिछले पाँच से साल से लगातार योग कर रही हूँ और इससे मुझे जो फ़ायदे मिले हैं मैं आपको शब्दों में बता ही नहीं सकती। ये जो सफ़र रहा है वो बहुत ही सुंदर रहा है। मैंने कहीं पर भी कोई ट्रेनिंग नहीं ली है, जो भी सीखा है खुद से ही सीखा है। आ, कुछ बुक्स पढ़कर, टेलीविज़न देखकर और कुछ यूट्यूब वीडियोस देखकर। एक समय ऐसा आया था जब मुझे कुछ प्रॉब्लम्स हुई थी और जिसके वजह से मैं इस तरफ गई, योगा के तरफ गई। जब तक हम किसी चीज़ के बारे में ठीक से नहीं जानते हैं तब तक हम उस चीज़ के साथ ठीक से कनेक्ट नहीं हो पाते हैं, रिलेट नहीं कर पाते। लेकिन एक बार अगर आप उस चीज़ को अच्छे से समझ लें, ठीक है, और उसका फ़ायदा भी आपको दिखे, तब तो मतलब क्या कहें। मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहती हूँ कि अगर आप भी योगा सीखना चाहते हैं तो आप चाहे तो प्रॉपर ट्रेनिंग ले सकते हैं या फिर खुद से भी किया जा सकता है, उतना भी मुश्किल नहीं है। आ, कुछ ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि ऐसे ही जल्दबाजी में करना ठीक नहीं होता है, you know कुछ लोगों को हेल्प चाहिए होता है, लेकिन मैंने अकेले ही काफ़ी कुछ सीख लिया है। दो चार ऐसे मुश्किल आसनास हैं जैसे कि शीर्षासन, जो कि मुझे अभी तक ठीक से आया नहीं है, जिसको मैं अभी तक सीख ही रही हूँ। तो ऐसी दो चार आसनास है जो मुझे अभी तक ठीक से आया नहीं है, लेकिन फिर भी इसके अलावा बहुत सारे ऐसे मुश्किल आसन हैं जो अब मैं आसानी से कर लेती हूँ। इसलिए मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है और मैं अभी दिल खोल के इसके ऊपर बात करना चाहती हूँ। और इसी वजह से आज मैं आपके सामने हूँ, जिसमें मैं उन लोगों के लिए, खासकर जो खुद अकेले सीखना चाह रहे हैं, तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है, बिगिनर्स के लिए। ओके, तो मैं कुछ ऐसे टिप्स आपको देने वाली हूँ, अगर आप बिगिनर हो, खुद से सीखना चाहते हो, ध्यान से सुनिएगा एंड तक, काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। ओके, तो नंबर वन, सबसे पहले मैं अपनी भाषा में योग क्या है ये बताना चाहती हूँ। योग का मतलब होता है जुड़ना, खुद से जुड़ना, प्रकृति से जुड़ना, आत्मा से जुड़ना, परमात्मा से जुड़ना। मैं तो ये कहती हूँ कि योग एक दवा है, ठीक है। योग एक दवा की तरह है जिससे आप धीरे-धीरे करके पूरी तरह से निरोगी हो सकते हैं। इसका असर आपको एक दिन में नहीं दिखेगा, धीरे-धीरे करके दिखेगा। इससे आपको सिर्फ शारीरिक ही नहीं, मानसिक रूप से भी बहुत शांति मिलती है, बहुत सुकून मिलता है और पूरे बदन पर एक अंदरूनी शक्ति का संचार होने लगता है और धीरे-धीरे करके आपका चेहरा खिल उठता है। मैं तो कहती हूँ कि योग मतलब कम खर्चा और फ़ायदा बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, यकीन मानिए। आप भी योग को अपनाना चाहते हैं, सोच रहे हैं इसके बारे में, तो देर बिल्कुल मत कीजिए, आज से और अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, ठीक है। यकीन मानिए ये एक बहुत अच्छी आदत साबित हो सकती है। मैं इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि आजकल जो लोगों को शराब, सिगरेट और ये सारी चीज़ों की आदत लत लगी हुई होती है ना, इन सबसे तो ये लाख गुना ज़्यादा बेहतर है। योग कीजिए, अच्छे खान पान पर ध्यान दीजिए, अपने पैसे को सही जगह पर इस्तेमाल कीजिए। देखिएगा इससे आपकी प्रोडक्टिविटी और बढ़ेगी, मन में शांति रहेगी, शरीर स्वस्थ रहेगा, पूरे दिन आपको एनर्जी फील होती रहेगी और इंसान को क्या चाहिए, you know. और ये सब अगर आपके साथ रही तो ऑटोमेटिकली आप अपने काम में आगे बढ़ते जाएंगे। तो निरोगी शरीर अगर पाना है तो एक बार योग करके देखिए। हाँ, आजकल जिम है और भी बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ फिटनेस के लिए हम लोग जा सकते हैं, लेकिन योग भी उतनी ही कारगर है, ठीक है। बहुत लोगों को मैं ये इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि बहुत लोगों को योग का नाम सुनकर ही बहुत बोरिंग सा लगता है कि ये क्या ऋषि मुनि टाइप, बहुत बोरिंग सा लगता है बहुत सारे लोगों के लिए। लेकिन नहीं, ये तरीका स्लो है लेकिन सबसे बेस्ट है, सबसे बेस्ट। क्योंकि मैं तो ये कह रही हूँ कि मैं तो शायद कभी जिम में नहीं जाऊँगी अगर उतना कुछ मतलब ज़रूरत ना पड़ी तो, क्योंकि योगा से ही मुझे मेरी सारी ज़रूरतें पूरी हो जाती है, मेरी सारी ज़रूरतें पूरी हो जाती है अपने बॉडी को स्वस्थ रखने के लिए। तो इसीलिए मैंने योग करके मुझे जो अच्छी चीज़ें मिली है वही सब बातें मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, ताकि आप भी मेरी बातें सुनकर थोड़ा सा you know आपके अंदर भी जोश पैदा हो और अगर you know आप सोच रहे हैं कि क्या करूँ कैसे करूँ, तो थोड़ा सा you know आपको एक पुश मिले, ठीक है। टिप नंबर टू, अगर आप अकेले सीखने के लिए जा रहे हैं तो ध्यान रखिए कि मैं आपको एक परमानेंट सोल्यूशन दे रही हूँ कि आप एक अच्छी सी किताब योग के ऊपर, बहुत सारी किताब है मार्केट में मिल जाते हैं, तो आप देख के एक अच्छा सा किताब खरीद कर लाइए और ध्यान से हर एक रूल्स एंड रेगुलेशंस को पढ़िए। आप कभी भी कोई भी आसन करते हैं तो उसके साथ-साथ हमें कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है। सांस कैसे लेना चाहिए, कि कितना झुकना चाहिए, कितना क्या करना चाहिए, तो नाप तोल के करना अच्छा होता है, तभी you know पूरी बेनिफिट हमें मिलती है। तो किताबों में अच्छे से सब कुछ लिखा होता है। इसके अलावा आप किसी योग गुरु के पास जा सकते हैं। यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस अलग-अलग आसनास के लिए अलग-अलग वीडियोस अलग-अलग लोगों ने बना रखे हैं, तो बहुत सारे रिसोर्सेस है, रिसोर्सेस की कोई कमी नहीं है। लेकिन परमानेंट सोल्यूशन के रूप में आप अपने पास एक अच्छी सी किताब ज़रूर रखें जहाँ पर सब कुछ अच्छे से लिखा हुआ है। और देखिएगा इसके हेल्प से आप बहुत ही कम समय में आप बहुत कुछ सीख जाएंगे और अकेले सीख जाएंगे, आपको यकीन नहीं होगा। अब टिप नंबर थ्री, देखिए आप स्टार्टिंग में ही आ, मुश्किल आसनों को ट्राई मत कीजिए, ये होगा ही नहीं, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको जो छोटी-छोटी सरल सरल आसनास है वो ट्राई करनी चाहिए। फिर धीरे-धीरे जब आपकी बॉडी तैयार हो जाएगा, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी आ जाएगी बॉडी में, तब जाके आप थोड़ा-थोड़ा करके एक-एक मुश्किल आसनों को ट्राई कर सकते हैं। लेकिन शुरुआत में ही आप वो आ, सर ऊपर पैर नीचे करके स्टार्ट मत कर दीजिएगा, ठीक है।
वो मतलब आपके लिए हानिकारक साबित हो सकते हैं। आप सबसे पहले सूर्य नमस्कार से स्टार्ट कर सकते हैं, चंद्र नमस्कार, फिर प्राणायाम, फिर जो सिंपल आसनास है, पवन मुक्तासन, वृक्षासन, ये काफ़ी सिंपल सिंपल आसनास है, तो वो ट्राई कीजिए, अपने बॉडी को तैयार कीजिए, फिर धीरे धीरे करके एक एक मुश्किल आसनों को ट्राई करिए, ठीक है। स्टार्टिंग में ही मतलब शीर्षासन करने की कोशिश मत कीजिए, ठीक है, वरना सारा मोटिवेशन स्टार्टिंग में ही ख़त्म हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। योगिक जॉगिंग होती है, लघु व्यायाम होते हैं, बहुत सारी छोटी-छोटी एक्सरसाइजेस होते हैं, वो पहले सीखिए, फिर डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट आसनों में जाने की कोशिश कीजिए, ठीक है। ये बहुत ही ज़रूरी बात है। नाउ टिप नंबर फोर, अब आती है टाइमिंग। तो हम सबको पता है कि सुबह-सुबह उठकर खाली पेट योग करना बहुत लाभकारी है, लेकिन व्यस्तता के कारण अभी बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है कि सुबह नहीं कर पाते। तो कौन सा समय ऐसा है जब योग करना सही रहेगा अगर सुबह नहीं कर पाए आप तो? आप शाम के समय कर सकते हैं, रात के समय भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए कि योग करने और खाना खाने के बीच में एक तीन घंटे का गैप हो, ठीक है। आप अगर भरपेट खाना खाने के तुरंत बाद ही अगर योग करने के लिए जाएंगे तो लेने के देने पड़ जाएंगे। सुबह सुबह खाली पेट करना तो बहुत अच्छा है, लेकिन आप अगर आप किसी कारण सुबह नहीं कर पाए तो आप शाम को कीजिए। शाम का वक्त भी बहुत अच्छा होता है योग करने के लिए, तो आप शाम को कीजिए, लेकिन ध्यान रखिए कि आप खाना खाने के कम से कम तीन घंटे के बाद ये सब कर रहे हैं, ठीक है। और रात का समय भी ठीक है, कर सकते हैं, रात भी कर रात को भी कर सकते हैं अगर किसी कारण आप दिन में नहीं कर पाए तो। आ, कुछ लोगों को होता है ना रात को ठीक से नींद नहीं आती, तो रात के समय आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं थोड़ी देर आ, सोने से पहले शवासन कर सकते हैं, इससे you know बहुत अच्छी नींद आती है। तो आप ट्राई करके देखिए, बस भरपेट you know खाना खाने के बाद तुरंत बाद ही शुरू मत हो जाइए, प्रॉब्लम होगी उससे। नाउ टिप नंबर फाइव, साफ सफाई का ध्यान। जी हाँ, साफ सफाई का ध्यान रखना भी बहुत ज़रूरी है। आप जहाँ पर योग कर रहे हैं, जिधर भी बैठ के कर रहे हैं, ध्यान रखिए कि वहाँ अच्छी रोशनी आ रही हो, कोई गंदी बदबू ना हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि you know आप जहाँ पे बैठ कर कर रहे हैं वो मैट हो या बैट हो या वो जगह you know जिसमें चारों ओर थोड़ी बहुत गंदगी भी है, रोशनी भी ठीक से नहीं आ रही है, कहीं से कुछ धुआं बदबू वगैरह आ रहा है और आप ज़बरदस्ती योग करना है तो उधर ही बैठ के कर रहे हैं, ऐसा मत कीजिए। ये इससे कोई अच्छा रिज़ल्ट नहीं निकलता है, उल्टा हमारे बॉडी के लिए बहुत हानिकारक है, ठीक है। मेक श्योर कि आप जब भी योग करने के लिए बैठे वो जगह साफ़ सुथरी हो, चारों ओर से अच्छी रोशनी, अच्छी हवा आ रही हो, आ, कोई बदबू कुछ भी ऐसा ना हो, you know उसी उसी माहौल में अच्छे से बैठ के एकदम शांति से एकांत मन से आप चाहे बेड पे कीजिए, मैट पे कीजिए, you know जहाँ भी कीजिए, साफ़ होनी चाहिए जगह। समय समय पर साफ़ करते रहना चाहिए। कुछ कुछ लोग हैं जो योगा मैट वगैरह इस्तेमाल करते हैं, you know लंबे समय तक इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन कभी उसको साफ़ नहीं करते। क्यों नहीं करते? अगर आप साफ़ नहीं करोगे तो वो गंदा होगा और उससे ना कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकता है बॉडी में, क्योंकि उसमें हमारा पसीना आता है, you know रोज़ हम उसको ऐसे फ्लोर पर बिछाते हैं, बैठते हैं तो गंदा होता है। तो उसको भी जहाँ पर बैठ के हम लोग कर रहे हैं उसको साफ़ करना बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा इस बात का। ओके, now tip number six. कुछ लोगों को you know starting में योगा मैट वगैरह अरेंज करना थोड़ा सा परेशानी की बात हो जाती है, तो उस मामले में मैं कहना चाहती हूँ कि आप बिस्तर में भी कर सकते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। या फिर पुराने जो बेड कवर्स होते हैं उसको भी फोल्ड करके ज़मीन पे बिछा के हम लोग कर सकते हैं। तो तरीके बहुत हैं, बस करने से मतलब है, है ना। मैं अपनी एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, अगर आप कोई भी मुश्किल आसन सीखने के लिए जा रहे हैं उसको सबसे पहले बेड में ही ट्राई कीजिए और लोगों के हेल्प से, अपने फैमिली मेम्बर के हेल्प से कीजिए तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि अकेले अकेले you know अगर मरोड़ आ जाए तो मुश्किल हो सकता है। तो सेफ्टी का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद एक और प्रॉब्लम होती है बहुत सारे लोगों की, वयस्क लोग भी है और कम उम्र के लोगों को भी कभी-कभार हो जाती है ये प्रॉब्लम। नीचे बैठकर आसन करने में मुश्किल होती है कुछ लोगों को, कर नीचे बैठना भी कुछ लोगों के लिए मुश्किल हो जाता है। तो उस मामले में क्या किया जाए? आप कुर्सी में बैठकर कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप बहुत सारे ऐसे आसन हैं छोटे बड़े जो हम कुर्सी में बैठकर आराम से कर सकते हैं। सर का हो गया, गर्दन का हो गया, आँखों का हो गया, फेस का हो गया, ये कंधे का, हाथ का, चेस्ट का, फिर टांगों का, ऐसे बहुत सारी एक्सरसाइजेस हम कुर्सी पर बैठकर आराम से कर सकते हैं। चिंता करने की कोई बात नहीं है। बस जब आप कुर्सी पर बैठकर आसन कर रहे हैं तो ध्यान रखिए कि आपकी रीढ़ की हड्डी पूरी सीधी हो, एकदम सावधान पोजीशन में बैठकर आपको करना होगा, तभी इससे बेनिफिट मिलेगी। ये एक बात। और दूसरी बात यह है कि हर एक आसन करने के बाद अ, कुछ सेकंड्स के लिए आप रेस्ट ज़रूर कीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग लगातार एक के बाद एक, एक के बाद एक धनाधन आसन करते रहते हैं बिना रुके और एंड में जाके रिलैक्स करते हैं अपने बॉडी को। लेकिन मैं ही सजेस्ट करूँगी कि आप हर एक आसन करने के बाद कुछ सेकंड के लिए, 20 सेकंड के लिए ही सही, आप थोड़ी देर अपने बॉडी को रिलैक्स कीजिए। आप शवासन कीजिए। शवासन तो बहुत ईजी होता है, एकदम डेड बॉडी की तरह अपना हाथ पैर एकदम फैला के शरीर को पूरा ढीला छोड़ के लेटना होता है और लंबी लंबी सांसें लेनी होती है बस। इससे तुरंत आपका बॉडी रिलैक्स हो जाता है और उसके बाद फिर से आपको एनर्जी मिलती है दूसरा एक और आसन ट्राई करने की, ठीक है। तो इस, इस बात को भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, कि हर एक आसन करने के बाद आपको थोड़ी देर ही सही लेकिन अपने बॉडी को रिलैक्स ज़रूर करना है। अगर देखा जाए तो हम जब योग करते हैं तब उतनी थकावट नहीं होती है जितना कि जिम वगैरह करने से होता है, लेकिन फिर भी स्टार्टिंग में जब हम लोग कुछ नया सीख रहे हैं तो थोड़ा बहुत थकावट हो जाता है। तो उस मामले में भी, और फिर जब आप रेगुलर एक्सरसाइज कर रहे हैं तब भी अपने बॉडी को प्रॉपर रिलैक्स करना बहुत ज़रूरी है। नाउ टिप नंबर सेवन, ये वाली बात जो मैं अभी आपको बताने जा रही हूँ ये भी बहुत ध्यान से सुनिए, याद रखिएगा। आप जब भी योगा प्रैक्टिस करने के लिए निकले सुबह-सुबह, तब आप कुछ ऐसे तीन चार आसनों को चुन लीजिएगा स्टार्ट करने से पहले कि इससे आपका एकदम हेड टू टो पूरा एकदम पूरा शरीर आपका हिले, पूरे शरीर में एक मूवमेंट हो। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हाथ का कर लिया या फिर कमर का कर लिया, पीठ का कर लिया, ऐसा नहीं। आपका पूरा बॉडी हिलनी चाहिए, तभी पूरे बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अच्छी होगी और आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिलेगी। सिर्फ एक ऑर्गन के ऊपर फोकस नहीं करना है, हमें फुल बॉडी एक्सरसाइज करना है। इस बात को ध्यान रखिए। एक लिस्ट बनाइएगा स्टार्टिंग में कि आज मैं ये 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 आसनास और ये मेडिटेशन ये सब मैं ट्राई करूँगी और मैं पूरा आधा घंटा अच्छे से एकदम फुल कंसंट्रेशन, एकदम फोकस होकर, तभी you know आप जैसा रिजल्ट चाहेंगे वैसा ही आपको रिजल्ट मिलेगा तभी इससे। तो ध्यान रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और इसके साथ एक और ज़रूरी बात है, हर एक आसन करने के बाद you know उस आसन का एक विपरीत आसन करना बहुत ज़रूरी है। इंग्लिश में काउंटर पोज बोला जाता है। मैं ऐसे ही शॉर्टकट तरीके से आपको समझाती हूँ। मान लीजिए कि आप अभी एक आसन कर रहे हैं जिसमें पूरा बॉडी आपका पीछे की ओर जा रहा है, तो ध्यान रखिएगा उसके बाद वाला जो आसन आप करेंगे उसमें आपका पूरा बॉडी सामने की ओर झुकी होनी चाहिए। अगर आपको सही काउंटर पोज नहीं पता हो कि कौन सा आसन करने के बाद मैं उसका क्या विपरीत आसन करूंगी या करूंगा, तो आप एक काम कीजिए, आप कोई भी आसन करने के बाद आप शवासन या फिर पवन मुक्त आसन या फिर बाल आसन, इन तीनों में से कोई एक आप चुन लीजिएगा। इससे क्या होता है, मेन चीज़ काउंटर पोज करने से इससे यही फ़ायदा होता है कि आपका जो बॉडी है पूरा बैलेंस में आ जाता है। नाउ टिप नंबर एट, तो अब आते हैं हम लोग खान पान में। खाना पीना कैसा करना चाहिए। अगर आप में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो नॉर्मली हम लोग सब कुछ ही खा सकते हैं। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो वेजिटेरियन में जितनी चीज़ें मिलती है वो सब खा सकते हैं। अगर आप नॉन वेज हैं, नॉन वेज खाते हैं तो उसमें भी जो जो आप खाते हैं वो सब खा सकते हैं। अगर आपको किसी चीज़ से कोई एलर्जी नहीं है तो आप नॉर्मली सब कुछ ही खा सकते हैं। लेकिन, लेकिन एक बात का सबको ही ध्यान रखना है कि चाहे आप कोई एक्सरसाइज कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, योगा जिम वगैरह कुछ कर रहे हो या फिर ना भी कर रहे हो, लेकिन खाने में हम सबको चीनी, नमक और तेल जितना हो सके कम करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये तीनों की मात्रा अगर बढ़ जाता है ना तो बॉडी में प्रॉब्लम्स भी बढ़ जाती है। इसके अलावा नींद भी बहुत मैटर करता है। अगर आप अच्छे से नींद ले रहे हैं तो आपका बॉडी अपने आप ही बैलेंस में आ जाएँगे, धीरे-धीरे करके अपने आप ही सुधर जाएँगे। एक अच्छा नींद पाने के लिए हमें उस पर भी काफ़ी ध्यान देने की ज़रूरत है। खैर वो एक अलग टॉपिक है, उसके ऊपर हम लोग किसी और दिन बात करेंगे। मैं यही कह रही थी कि खान-पान आपको जो अच्छा लगे खाइए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमारे पास पैसे हैं तो हम रोज़ ही चिकन खा सकते हैं, फास्ट फूड खा सकते हैं, पिज़्ज़ा, बर्गर, ये पैकेट फूड, अगर पैसा है तो खाओ, क्या प्रॉब्लम है, मज़ा आता है। तो अगर ऐसे पागलपन में खाते रहेंगे तो बॉडी, अगर आप चाहे कितना भी, आप चाहे कितना भी एक्सरसाइज क्यों ना कर ले, कितना भी अच्छा योगा प्राणायाम क्यों ना कर ले, कोई फ़ायदा नहीं होगा। निरोगी शरीर पाने के लिए बॉडी को अंदर से साफ रखना बहुत ज़रूरी है। खाइए, बाहर की चीज़ खाइए, किसी ने आपको मना नहीं किया है। इतनी सारी फूड आइटम्स आजकल है तो दिल तो ललचाता है, खाने का मन करता है, लेकिन नियंत्रण में जितना हो सके घर का खाना ही खाइए, बाहर का खाना जितना हो सके कम करने की कोशिश कीजिए। तेल, मसाला, नमक, चीनी, हम चारों तरफ से ये बातें सुन रहे हैं, डॉक्टर्स भी सलाह देते हैं, लेकिन फिर भी हम अपने लालच को कंट्रोल नहीं कर पाते। आपका बॉडी है, आ, कोई और आ, कितना ही कर सकता है, कितना ही समझा सकता है आपको। आपको खुद ही अपने आप को you know समझाना पड़ेगा, आपको खुद ही अपनी हेल्प करनी पड़ेगी। और इसमें योग जो है ये एक मेडिसिन की तरह काम करती है। तो अगर आप चाहते हैं कि ये अच्छे से आपके बॉडी में काम करे, अगर आप उससे फुल बेनिफिट पाना चाहते हैं, तो आपको खाने पीने और अपने नींद के ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। हर एक चीज़ सही मात्रा में जाएगी अंदर, तभी एक अच्छा रिज़ल्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ध्यान रखिए, सब इम्पॉर्टेंट है। नंबर नाइन, अब खाने के बाद अब आता है नहाना। आप चाहे ठंडा पानी से नहाए या गर्म पानी से नहाए, यह आपकी मर्ज़ी, लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आप रेगुलरली योग कर रहे हैं या ना भी कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा कि नहाते वक्त आप थोड़ा सा ठंडा पानी अपने नाभि के ऊपर ज़रूर डालें। नाभि के आसपास के जो एरिया होता है उसके ऊपर ठंडा पानी डालना ना भूलें। एकदम स्ट्रेट सीधा खड़े होकर नाभि के ऊपर ठंडा पानी ज़रूर डालें और सर के ऊपर भी ठंडा पानी डालना यह बहुत ज़रूरी है इस जगह में। अ, मुझे पता चला है तो वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, मैं खुद भी फॉलो करती हूँ डेली। तो ये अगर आप करेंगे तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। नहाते वक्त ध्यान रखिएगा, ठीक है। नंबर टेन, कुछ लोगों को मैंने देखा है स्टार्टिंग में जब वो लोग कोशिश कर रहे होते हैं, सीख रहे होते हैं कोई एक नया आसन, तो उनका जो चेहरा होता है ना एकदम ऐसा टेढ़ा मेढ़ा, हम्म, पता नहीं कैसा हो जाता है। ऐसा मत कीजिए।
पता है स्टार्टिंग में मुश्किल होता है चीज़ों को समझने में कि कहीं गलती ना हो जाए, क्या करना था, सांस लेना था या छोड़ना था, लेकिन फिर भी आप जो भी कर रहे हैं चेहरे पर प्रसन्नता बनाए रखें। कुछ कुछ आसनों में आंखों को बंद करना पड़ता है तो आंखों को ऐसे ज़बरदस्ती बंद करके मत रखिए, कोमलता से बंद कीजिए, एक नज़ाकत होनी चाहिए। योगा एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ होती है, तो इसको पूरे नज़ाकत के साथ, कोमलता के साथ और मन प्रसन्न होकर और चेहरे पर भी उस प्रसन्नता को रखते हुए कीजिएगा। अपने ऊपर उतना अत्याचार मत कीजिए। तो समय लगता है, कुछ लोग जल्दी सीख जाते हैं, कुछ लोगों को काफ़ी समय लग जाता है। धीरे धीरे करके सीखिए, अच्छे से सीखिए, खुश होकर सीखिए। कभी कभी हम लोग करते करते कंफ्यूज हो जाते हैं कि अरे इस जगह पे हमें सांस लेना था या छोड़ना था। होता है कभी कभी स्टार्टिंग में, तो उसमें भी ज़्यादा इतना मतलब सोचने की, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप उस समय नॉर्मली जैसे आप सांस लेते रहते हैं वैसे ही नॉर्मली सांस लेते हुए उसको पूरा कीजिए, उस प्रक्रिया को। फिर नेक्स्ट टाइम जब आप उसको ट्राई करेंगे अच्छे से सीख के याद रखते हुए कीजिएगा। ऐसे धीरे धीरे करके प्रैक्टिस करते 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 हो जाएगा, आप भी परफेक्ट हो जाओगे। एक दिन में कुछ नहीं होता है, समय लगता है हर एक चीज़ में। कभी कभी होता है हम भूल जाते हैं तो कुछ गलत कर जाते हैं जिससे ना दम घुटने लगता है, कभी कभार हड्डियाँ भी करकराने लगते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग ज़बरदस्ती लगे हुए हैं लगे हुए हैं, तो इससे लेने के देने पड़ जाएंगे। तो ऐसा मत कीजिए। जहाँ पे लोगों की हेल्प चाहिए होगा तो वहाँ पे हेल्प लीजिए, योगा इंस्ट्रक्टर हो या फिर कोई फैमिली मेम्बर, हेल्प लीजिए अगर ज़रूरत हो। आज मैंने जो भी आपके साथ बातें शेयर की है वो मैंने जो भी अपने जर्नी में सीखा है उसी के आधार पर मैंने आपको ये सब बताया है। मैं चाहती हूँ कि आप भी इसको एक्सपीरियंस करें। आजकल कैसी हो गई है हमारी डे टू डे लाइफ, इतना मतलब टेंशन रहता है, मन अशांत रहता है, कहीं ठीक से फोकस नहीं कर पाते हैं, थॉट्स क्लियर नहीं है। तो मैं सोचती हूँ कि इन सारे समस्याओं का समाधान योगा में है। अगर आप एक बार ट्राई करके देखेंगे तो आपको खुद जवाब मिल जाएगा। योगा दिवस है तो उसी उपलक्ष्य में ये बात कह रही हूँ। ये हमारी देश का एक धरोहर है, तो हर एक घर अगर इसको करेगा तो सदियों तक ये चीज़ चलती रहेगी। ये एक गर्व की बात है हम हिंदुस्तानियों के लिए और मैं भी बहुत उत्साहित हूँ, इसी वजह से आज ये वीडियो आपके सामने लेकर आई हूँ। I hope कि आपको मेरी बातों से कुछ प्रेरणा मिली होगी। मैं जल्दी मिलूँगी आपसे फिर से एक और नई वीडियो में। तब तक बाय बाय, नमस्कार।